हेलो दोस्तों, नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel target government post में। लेटेस्ट अपडेट के लिए आप सभी लोग जुड़ सकते हैं और लेटेस्ट अपडेट के साथ साथ आपको अपडेट कैसे फॉर्म को फिलअप करना है, आप इस फॉर्म को ईजिली फॉर्म फिलअप कर सकते हो। मतलब कहीं भी साइबर कैफ़े में जाने की ज़रूरत नहीं है। हालांकि वैकेंसी बहुत अच्छी है, इस बार आपकी जो वैकेंसी है वो अड़तीस हज़ार नौ सौ छब्बीस पोस्ट है। इसमें भारतीय डाक की जो वैकेंसी है वो किस पोस्ट के लिए है, तो GDS Recruitment है। जीडीएस में दो पोस्टें आपकी होंगी, एक आपकी होगी ब्रांच पोस्ट मास्टर से रिलेटेड और एक होगी assistant branch, assistant branch post master से रिलेटेड। तो यहाँ पर देखिए हम पूरी जानकारी आपको देने वाले हैं, तो इसमें इस पूरी वीडियो को एंड तक वॉच करना है आपको। और न्यूनतम योग्यता इस रिक्रूटमेंट के लिए यानी जीडीएस पोस्ट के लिए टेंथ पास रहती है, तो टेंथ पास मांगी गई है, कोई भी इसमें एडिशनल रिक्रूटमेंट नहीं है। आयु की बात करेंगे तो अट्ठारह से चालीस वर्ष है, अगर आप तो एलिजिबल हैं, डाल सकते हैं। ऑनलाइन आवेदन आपके शुरू हो गए हैं। मैक्सिमम सैलरी यहाँ पर उनतीस हज़ार तीन सौ अस्सी हो जाती है। तो चलिए चलते हैं ऑफिशियल नोटिफिकेशन में। दोस्तों जो ज़रूरी जानकारी है वो मैं आपको यहाँ पर देना चाहूँगा। हालांकि आप देख पा रहे होंगे नोटिफिकेशन फॉर <clears throat> ग्रामीण डाक सेवा। तो ग्रामीण डाक सेवा में यहाँ पर जो एंगेजमेंट ऑफ आप देख रहे होंगे अड़तीस हज़ार नौ सौ छब्बीस पोस्टें हैं, जिसमें से आपकी बीपीएम यानी ब्रांच पोस्ट मास्टर और एबीपीएम यानी असिस्टेंट ब्रांच पोस्ट मास्टर, ये दो पोस्टें हैं आपकी डाक सेवा के लिए, ठीक है ना। अब यहाँ पर एप्लीकेशन आपके स्टार्ट हो चुके हैं दो मई से और ये पाँच जो है जून तक चलेंगे, ठीक है। अच्छा, यहाँ पर देखिए सैलरी का कुछ यहाँ पर दिया गया है। तो सैलरी के लिए बीपीएम की जो है, जो ब्रांच पोस्ट मास्टर है, इसकी जो सैलरी है वो एबीपीएम से ज़्यादा होती है। ये लेवल फर्स्ट की है जिसमें चार घंटे होते हैं और जिसमें पाँच घंटे होते हैं वो लेवल सेकंड हो जाता है और उसमें सैलरी यहाँ पर बढ़ जाती है। इसमें सैलरी आपकी चौदह हज़ार पाँच सौ हो जाती है और इसमें तेरह हज़ार आपकी हो जाती है, ठीक है, ए बी पी एम में। इसके बाद में मैक्सिमम सैलरी आप कर की जो मैक्सिमम सैलरी है वो बढ़ कर के आपकी उनतीस हज़ार लगभग हो जाती है जा कर के। चलिए यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि आपका जो फॉर्म है वो फिलअप करने के लिए जो रिक्रूटमेंट मांगी गई है वो सब है। जैसे कि आप देख रहे हैं मिनिमम एज अट्ठारह, मैक्सिमम चालीस आपकी होनी चाहिए। बाकी यहाँ पर जो एज रिलैक्सेशन मिलता है वो यहाँ पर कैटेगरी वाइज दिया गया है। बाकी ये मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ कि क्वालिफिकेशन टेंथ पास, अच्छा और कुछ खास इसमें नहीं है। नॉलेज फॉर क्या बताना था मुझे, हाँ ये बताना था जो छूट मिलने वाली है ई डब्ल्यू एस के साथ साथ O S C, S T, O B C, disability जो है और जो ई डब्ल्यू एस सेक्शन में आते हैं यानी इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन जिनके पास सर्टिफिकेट है वो लोग ज़रूर लगाएं, उनको यहाँ पर छूट भी मिलेगी, उनकी वैकेंसी भी अलग है, ठीक है। तो ये बहुत अच्छा रहेगा कि आपको यहाँ पर ई डब्ल्यू एस वालों को भी छूट मिल रही है, ठीक है। तो आप कुछ खास नहीं है, मैं बताऊंगा कैसे आपको ऑनलाइन करना है। देखिए यहाँ पर जो जनरल और ओबीसी हैं, जनरल और जो ओबीसी वाले स्टूडेंट हैं, बॉयज़ की बात करूंगा, उनको सौ रुपये फ़ीस पेमेंट करनी है। बाकी किसी को कोई फ़ीस पेमेंट नहीं करनी है। जो भी फीमेल कैंडिडेट है, किसी भी कैंडिडेट किसी भी कैटेगरी का हो या डिसेबिलिटी है, है ना, तो कोई भी फ़ीस आपको किसी भी तरह से फ़ीस पे नहीं करनी है, बिल्कुल फ्री है, बिल्कुल फ्री है, ठीक है ना। आपको केवल जो फॉर्मेलिटीज़, मतलब जो आपको नाम, फादर नेम, सारी डिटेल देनी है, वो अपने हाई स्कूल प्रमाण पत्र के अकॉर्डिंग देनी है। और यहाँ पर मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी आपको बिल्कुल सही डालनी है, जो कि इस समय आप यूज़ कर रहे हो, ठीक है। इसका आप लोग ध्यान रखेंगे। और स्कैन करके आपको क्या डालना है, स्कैन करके आपको फ़ोटो और सिग्नेचर, तो आप कैसे करेंगे तो ऑनलाइन मैं आपको बता दूंगा। अपने फ़ोन से ही आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हो। जो भी हमारी बहन है या भाई है तो आराम से आप फॉर्म फिलअप कर लोगे, कोई दिक्कत नहीं होगी, फ़ोन से ही कर लोगे, ठीक है। मैं इसके लिए एक प्रॉपर एक वीडियो बना करके आपको दे दूंगा कैसे करना है। और जो रिसाइज़ करना है, यानी जो फ़ोटो आप रिसाइज़ करोगे, फ़ोटो कैसे रिसाइज़ करना है इस फॉर्म में, जेपीजी फॉर्म में, और सिग्नेचर कैसे रिसाइज़ करना है ऑनलाइन। तो इसमें क्या है ना कि साइज़ जो है इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए, तो वो मैं बताऊंगा कैसे करना है। ऑनलाइन आप साइज़ रिसाइज़ करके फ़ोटो खींचेंगे कैमरे से, अपने मोबाइल फ़ोन से, और उसके बाद रिसाइज़ करके ऑनलाइन फॉर्म कर देंगे। बहुत बड़ा फॉर्म नहीं है, फॉर्म छोटा है, हालांकि मैं दिखा देता हूँ। चलिए, जैसा कि आप देख पा रहे हैं ये फॉर्म आपके सामने ओपन हो गया है, ठीक है। और ये दोस्तों फॉर्म फिलअप करने के बाद में आपको पोस्ट प्रेफरेंस भी देना है, कहाँ कहाँ से आप अप्लाई करना चाहेंगे, कहाँ पर आप जॉब करना चाहेंगे, तो उसके लिए आपको प्रेफरेंस भी देना है, ठीक है। तो ये तीन चरणों में आपका जो फॉर्म है वो कंप्लीट हो जाएगा। यहाँ पर आपको अपना जो भी फ़ोटो है, जो स्कैन कॉपी लगानी है वही लगा देनी है। तो उम्मीद है इससे समझ गए होंगे आप कैसे क्या करना है। तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, अपने दोस्तों तक शेयर कर दीजिएगा। बाकी कोई समस्या कमेंट करके पूछ लीजिएगा।